नमस्कार दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं एक और नई स्टोरी। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये कहानी एक सेठ जी की है, जिन्होंने जीवन में बहुत सारा पैसा कमाया, लेकिन उनके घर में कोई नहीं था जो सुख को भोग पाता। सेठ जी इसी चिंता में डूबे रहते थे कि इतना सारा पैसा कमा लिया, लेकिन सुख भोगेगा कौन। उन्हें किसी ने बताया कि एक गांव में बाबा जी रहते हैं, गांव के बाहर झोपड़ी बना करके वहां जाकर मिलो, तुम्हें वो समझा देंगे, सिखा देंगे। एक बैग में सारा पैसा ले करके, सारी ज्वेलरी ले करके सेठ जी पहुंच गए। बाबा जी के चरणों में रख दी और कहने लगे कि बाबा जी मुझे खुश रहने का फॉर्मूला बता दो। सेठ जी अपनी बात कह ही रहे थे कि बाबा जी ने आओ देखा ना ताओ देखा, वो बैग ले करके गांव की तरफ दौड़े भागे। सेठ जी को पहले तो समझ में नहीं आया, फिर लगा कि बाबा जी तो सारा पैसा लूट करके भाग रहे हैं। चिल्लाने लगे, बेईमान बाबा है, चोर बाबा है, मेरा पैसा लेकर के भाग रहा है। और बाबा जी भागते चले जा रहे थे। उनको एक एक गली पता थी गांव की, क्योंकि उसी गांव में भिक्षा ग्रहण करते थे। सेठ जी पीछे पीछे दौड़ रहे थे। बाबा जी ने पूरे गांव में चक्कर लगा करके वापस जो है अपनी झोपड़ी की तरफ आ गए। सेठ जी भागे, दौड़े आए और सोचने लगे कि आज तो मैं लुट गया, लेकिन तभी देखा कि बैग वहाँ पर रखा हुआ है, बाबा जी थे नहीं। बिना देरी के बैग को उठाया और कहने लगे कि भगवान, आपने मुझे मेरी खुशियाँ लौटा दी, मेरा पैसा वापस आ गया, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, मैं सबसे खुशी इंसान हूँ, सुखी इंसान हूँ। तभी बाबा जी झोपड़ी के पीछे से निकल करके आए और कहने लगे, मिल गई ना खुशी तेरी, असली खुशी इसी में थी। बाबा जी ने कहा, अब ये बैग ले जाओ, वरना फिर से लेकर भाग जाऊंगा। बहुत छोटी सी कहानी है। जो मिलता है उसकी हम कद्र नहीं करते, जो खो जाता है फिर हमें टेंशन हो जाती है कि खुशी तो हमारे पास थी, हमने खो दी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।